हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार दोस्तों, मैं sadhana Pandey margdarshan पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज जो बात मैं करने वाली हूँ वो दिवाली के बारे में। आप सभी को ये लग सकता है कि मैं दिवाली के बारे में बात कर रही हूँ, यानी कि दिवाली बहुत दिन है, लेकिन जो बात मैं आज आपसे कहने वाली हूँ वो शत प्रतिशत बता दूँ कि जीवन में निश्चित रूप से बदलाव लाती है। और इसकी तैयारी, यानी कि दिवाली आपको बस यही लगता है कि आप जो है दो दिन, चार दिन, दस दिन पहले से अपने घर की साफ़ सफाई कर दिए, घर में नए पर्दे लगा दिए, मिठाइयाँ खा लिए, बस हो गई दिवाली। दोस्तों, दिवाली ये इसका मतलब बिल्कुल भी नहीं है। तो जो बात मैं आज आपको समझाना चाहती हूँ, उम्मीद करती हूँ कि वीडियो में अंत तक आप बने रहेंगे, क्योंकि देखिए एक भी चीज़ यदि आपने छोड़ा तो निश्चित रूप से आपको वीडियो का शायद पूरा अर्थ समझ में न आए। तो देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि दिवाली आपको लग रही है कि बहुत ज़्यादा दिनों में दिनों में है, लेकिन दिवाली लगभग एक महीने है और एक महीने बहुत ज़्यादा समय नहीं होता है। जो बातें मैं आपसे कहने वाली हूँ, तो आपको क्या करना है, देखिए दिवाली पे हमारी सबकी यही इच्छा होती है कि ये साल जो है हमारा बड़ी परेशानी से, बड़ी तंगी से गुजरा, अब अगले साल हम देखते हैं माता रानी हमारे जीवन में क्या चमत्कार करती हैं। दिवाली पे हम इस प्रकार पूजा करेंगे, ये मंत्र जपेंगे, ये चीज़ें करेंगे, ऐसे करेंगे, शायद माता रानी की कृपा हमारे ऊपर हो जाए। तो देखिए, सबसे पहली बात तो ये मैं बता दूं आपको कि एक दिन की पूजा पाठ से कुछ भी नहीं होता है, कुछ भी नहीं होता है। यदि आप पूरे साल जो है, कुछ नियम होते हैं, कुछ चीज़ें होती हैं जो कि मैं आपको हमेशा वीडियो में भी बताती रहती हूँ, तो ऐसे नहीं करेंगे तो फिर एक दिन की पूजा, एक दिन तो देखिए सभी लोग दिवाली के दिन लक्ष्मी पूजा करते हैं, अमीर गरीब, बहुत अमीर, कोई किसी भी स्थिति में हो ज़रूर लक्ष्मी पूजा करते हैं। लेकिन आप देखते हैं कि एक सामान्य परिवार भी क्यों दिन पर दिन जो है वो ऊपर चला जाता है और एक बहुत जो संपन्न परिवार है वो दिनों दिन पिछड़ता क्यों है। तो ये सारी चीज़ें बस समझने की बात है। जिस दिन आप इन चीज़ों को समझ गए उस दिन आप समझिए कि जीवन में बदलाव होना शुरू हो गया। उसके लिए सबसे पहले जिम्मेदार तो हमारे कर्म होते हैं। तो कर्म को करना है, यानी कि कर्म को करना क्या है, सद्बुद्धि जब आपके अंदर रहेगी, सद्बुद्धि का मतलब आप छोटे में मत लीजिए कि सद्बुद्धि मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। सद्बुद्धि का मतलब अच्छी बुद्धि आती है। जब व्यक्ति का विकास होता है तब भी वो बुद्धि के द्वारा ही आगे बढ़ता है, और जब व्यक्ति का अवनति होता है यानी कि दरिद्रता आती है तब भी वो बुद्धि के द्वारा ही आ, उसका जो है अवनति होती है। तो यदि इस विषय पे मैं चर्चा करूंगी तो शायद वीडियो लंबी हो जाएगी। तो आते हैं अपने मुख्य विषय पे कि करना क्या चाहिए। देखिए, मैंने कहा दिवाली एक महीना बाद है, लेकिन उसके पहले आपको एक काम करना होगा कि अपने घर में से चुन चुन के, देखिए ध्यान दीजिए मेरी बात को, चुन चुन के वो चीज़ें पहले निकालिए जो आपके लिए बेकार हैं।
चाहे वो बेकार पड़ी आपकी दवाइयाँ हो सकती हैं, बहुत दिनों की दवाइयाँ जो हम खाते नहीं हैं और नहीं खाते हैं, इस लालच में रखे रहते हैं कि बहुत दिनों बाद शायद इनका कोई काम पड़ जाए, किसी को ज़रूरत पड़ जाए। तो सबसे पहले तो उन चीज़ों को निकालिए जिसकी आपको आवश्यकता नहीं है, ज़रूरत नहीं है। वो चीज़ें भी कबाड़ होती हैं जिस पे कभी-कभी हमारा ध्यान भी नहीं जाता है। तो सबसे पहले तो दवाइयाँ निकालिए। दूसरी चीज़, जो खाली डिब्बे हमारे पास पड़े होते हैं, जैसे किचन में पड़े होते हैं, किचन में बहुत सारे ऐसे डिब्बे होते हैं जैसे कि हम बच्चों की जो ड्रिंक्स वगैरह आती हैं, दूध में मिलाने वाला बॉर्नवीटा, हॉर्लिक्स, इस तरह के डिब्बे भी हमारे पास होते हैं। यदि इस्तेमाल कर रहे हैं आप तो बहुत अच्छी बात है, नहीं इस्तेमाल कर रहे हैं तो उन चीज़ों को आप हटा डालिए, क्योंकि मैं बता रही हूँ कि ये चीज़ें राहु को साफ आमंत्रण देते हैं आपके घर में आकर के और राज करने के लिए, और यही चीज़ें आपके घर में लक्ष्मी के आगमन को बाधित करती हैं, इस बात को ध्यान रखिए। तो दवाइयाँ और जो है कि खाली डिब्बे, खाली कोई भी डिब्बा हो सकता है, तेल का हो सकता है, कोई भी डिब्बा हो सकता है, ध्यान रखिए आप उसको अपने घर से निकालिए और पूरा एकदम मन बनाइए। किसी चीज़ का बहुत अधिक मोह मत कीजिए, क्योंकि जहां आपका मोह आया इन चीज़ों को रखने का, वहां आपने अपनी परेशानी को खुद निमंत्रण दिया। तो जो भी चीज़ें आपके इस्तेमाल की हैं उन्हें रखें, लेकिन जो चीज़ें आपने साल छः महीने से इस्तेमाल नहीं की फिर भी आप मोहवश उनको रखे हुए हैं तो उनको फ़ौरन हटाइए। इस दिवाली इसलिए मैंने आपको इतना पहले ये वीडियो दिया कि आप इस चीज़ को समझ सकें कि मैं कहना ये चाहती हूँ कि अभी आपके पास समय है। देखिए, कहने वाले कहेंगे एक महीने का समय है, लेकिन मैं जानती हूँ कि जो लोग करते हैं उनके पास बहुत समय नहीं होता है। कुछ लोग तो अभी भी अपनी तैयारियों में जुट गए होंगे, क्योंकि दिवाली कोई छोटा सा त्यौहार नहीं, एक तो घर की सफाई, सजावट, पूजा पाठ इत्यादि बहुत सारे काम होते हैं। तो इन चीज़ों पे आपका ध्यान डालने के लिए मैं अभी अभी वीडियो दे रही हूँ, क्योंकि देखिए दिवाली तक मैं आपके लिए ऐसे अचूक उपाय लाने वाली हूँ, ऐसे अचूक उपाय लाने वाली हूँ कि जिससे जीवन में निश्चित रूप से बदलाव तो आएंगे। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो करके रखिए और वीडियो को एक लाइक दीजिए। आपके लाइक से होगा कुछ नहीं, मुझे ये लगेगा कि आप लोग वीडियो को पसंद कर रहे हैं, बस आपके लाइक का सिर्फ और सिर्फ इतना ही काम है। तो यदि वीडियो अच्छी लगे तो आप उसे ज़रूर लाइक किया करें। तो ये काम आप कर लें। दूसरी चीज़ है दोस्तों कि आपके पर्स, मैं एक वीडियो में और जिक्र की थी तो कुछ लोग इसके बारे में बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हुए थे। मैं बता दूं आपको कि देखिए, यदि आपको नया पर्स लेना है, अभी आपका पर्स ख़राब है, जो भी हो, वैसे तो स्त्रियों के पास बहुत सारे बहुत कलर के पर्स होते हैं, तो आप जो यदि पर्स है तो भी प्रति दिवाली एक नियम बनाए कि आप छोटा सा पर्स लेंगे, बहुत छोटा सा पर्स, सस्ता लेकिन लेंगे ज़रूर। और उसको क्या करेंगे आप कि जब आपकी दिवाली पूजा हो रही होगी तो उस समय जैसे आप घर के दरवाजे पे, अपने अलमारी पे, जहां आप पैसे रखते हैं वहां स्वास्तिक बनाते हैं, हर जगह बनाते हैं, लेकिन मुख्य स्रोत आपका पर्स है, इसको भी ध्यान रखें।
पर्स पे भी आप स्वास्तिक बनाएं और प्रति दिवाली की रात मैं तो कहती हूँ पर्स बदलना आवश्यक है। इसलिए मैं पहले ही आपको बता रही हूँ कि यदि आपको पर्स लेना है तो रुक जाइए, दिवाली के समय लीजिए, और यदि आपके पास पर्स है तो भी आप लीजिए, आप उन पर्सों को भी इस्तेमाल कीजिए, लेकिन दिवाली की रात एक नया पर्स आपको लेना चाहिए। और यदि आपके घर में कमाने वाला कोई और है, मुखिया और है, तो आप उनके लिए भी कुछ ना कुछ, जैसे कि जिसमें वो धन रखते हैं, तो पर, पर्स, बटुआ जो भी जिसमें भी रखते हैं वो चीज़ दिवाली की रात ज़रूर बदलिए। कारण मैं बताती चलूँगी तो वीडियो बहुत लंबी होगी, इस बात को आप समझिए, क्योंकि धन आगमन कराता है, पर्स कोई साधारण चीज़ नहीं है। दूसरी चीज़ बता दूं दोस्तों कि घर में यदि बंद घड़ियाँ आपकी बहुत सारी बहुत सारी घड़ी तो रखनी भी नहीं चाहिए, इस चीज़ को ध्यान रखें। बहुत हर कमरों में कोई आवश्यकता नहीं है घड़ी रखने की आपको, तो जितनी घड़ी की आवश्यकता हो उतनी रखिए। दूसरी चीज़ कि कितनी भी कीमती हो, कितनी भी अच्छी घड़ी हो, यदि वो बार बार ख़राब हो रही है, बार बार बिगड़ रही है, तो उस घड़ी को या तो आपको बदल दूसरा ले लेना चाहिए, या तो उसमें जो भी चीज़ें ख़राब हो रही हैं उसको सही करा करके और पुनः दोबारा रखें। बार बार घड़ियों का इस तरह ख़राब होना, बेकार पड़े रहना हमारे लिए अच्छा नहीं होता है, परिवार में रहने वालों के स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं रहता, और विशेषकर दिवाली जैसे त्यौहार में, जिसमें कि देखिए होता क्या है, होता ये है कि सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। यदि आप हिंदू धर्म को मानते हैं तो निश्चित रूप से मानते हैं कि हमारे जीवन में देवी देवताओं का बड़ा महत्व होता है, कर्म का महत्व होता है। तो इसमें दिवाली की रात्रि माँ लक्ष्मी आती हैं हमारे घर में, और वो क्या देखती हैं कि हम जिस घर में नकारात्मक ऊर्जा का वास नहीं होता है, सकारात्मक ऊर्जा प्रबल होती है, उसी के घर में उनका वास होता है। तो बस हमारी कोशिश इतनी रही रहनी चाहिए कि जो चीज़ें नकारात्मकता को जन्म देती हैं उन्हें हमें हटा करके वापस फेंक देना है। तो आप घड़ियों पे भी आप अपने घर की ध्यान दें, और कोई आवश्यकता नहीं कि आप बहुत सारी घड़ियाँ अपने घर में रखें, कम से कम घड़ी रखें, जितनी आवश्यकता है उतनी रखें। अगली बात करें दोस्तों घर के छत की। देखिए घर का छत क्या होता है, आपके मुखिया का जो होता है वह सिर होता है। तो घर एक क्या होता है, इस चीज़ को ध्यान रखिए। घर आपके रहने का स्थान होता है, उसके ऊपर का स्थान बहुत से लोगों के दिमाग में होता है वहाँ पे कोई भी चीज़ हम फेंक सकते हैं, कैसे भी कबाड़ा है, वहाँ झाड़ू लगी, सफाई हुई नहीं हुई, कोई समस्या नहीं। लेकिन एक चीज़ बता दूँ, घर के छत का बिगड़ना मतलब कि गंदा होना, खराब होना, राहु के खराब होने का संकेत देता है। और राहु का मतलब किसी और वीडियो में चर्चा करूंगी क्या मतलब क्या क्या दिक्कतें व्यक्ति के जीवन में आती हैं। और दोस्तों कहीं ना कहीं नवग्रह हमको प्रभावित करते ही करते हैं, तो इसलिए हम उनको ठीक करने की पूरी कोशिश करते हैं, वो काम भी नहीं करते हैं जिससे कि हमारे जीवन पे उसका नकारात्मक असर पड़े।
तो घर की छत से जो है वह कबाड़ हटाइए। देखिए एक चीज़ और बता दूँ, लोगों को मैं बताती हूँ छत पे दाना डालने के लिए, तो उसको आप समझिए दाना डाल करके प्रतिदिन आपको सफाई करना है, क्योंकि दाना पक्षी चूक के गए ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन यदि वहाँ उन्होंने गंदगी की तो ये आपके लिए शुभ नहीं है, बिल्कुल नहीं है। इसलिए प्रतिदिन छत की सफाई भी होनी आवश्यक है। हो सकता है आपका घर बहुत बड़ा है, प्रतिदिन नहीं कर सकते तो कम से कम दो दिन चार दिन, सप्ताह में तो एक दिन आपको कर ही डालना चाहिए। दिवाली पर विशेषकर वो चीज़ें जो कि बहुत ज़्यादा पुरानी चीज़ें, पड़ी हुई चीज़ें जो हम घर से बाहर छत पे निकाल के बड़े आराम से पड़े रहते हैं कि छत पे गंदगी है हमें कोई मतलब नहीं, छत को कभी भी भरा हुआ या फिर बेकार चीज़ों से भरा हुआ तो बिल्कुल भी नहीं रखना चाहिए। तो उसकी भी साफ़ सफाई पे आप ध्यान रखें और यदि आप इन चीज़ों पे ध्यान रखेंगे तो ये एक महीने का समय आपको बड़ा नहीं लगेगा। दूसरी चीज़ बता दूं कि किसी भी स्थिति में आप लक्ष्मी विहीन नहीं रहेंगे यदि आप इन कर्मों पे ध्यान दें, क्योंकि कर्म प्रधान विश्व रुचिरा का पूजा पाठ सब अपने स्थान पे है, कर्म भी आपको अवश्य करना चाहिए, क्योंकि कर्म के द्वारा ही आप उस चीज़ को प्राप्त कर सकते हैं जो कि आपके भाग्य में भी नहीं होती है। तो भाग्य में नहीं होने का मतलब दोस्तों देखिए, किसी के जीवन में बहुत कुछ लिखा होता है, प्राप्त उसको बहुत कम होता है क्योंकि उसने उसके लिए पर्याप्त प्रयास ही नहीं किया। तो हमें क्या करना है, पर्याप्त प्रयास करना है और सत्कर्म करते जाना है, इस चीज़ को भी ध्यान रखना है, तभी जाकर के लक्ष्मी का वास आपके घर में होता है। और लक्ष्मी इतनी आसानी से नहीं आती है, इस चीज़ को ध्यान रखिए। बहुत परिश्रम, बहुत पूजा पाठ के बाद जो है वो हमारे घर में उनका प्रवेश होता है, इस चीज़ को ध्यान रखिए। तो आलस्य तो बिल्कुल छोड़ दीजिए। घर में जो आपके टूटे पलंग हैं, टूटी हुई जो है कि कुर्सियां हैं, अक्सर जो प्लास्टिक फाइबर की जो कुर्सियां होती हैं, स्टूल होते हैं, तो इन चीज़ों को आप ध्यान दें। यदि आपके काम के लायक हैं तो इन्हें रिपेयर करा लें, बनवा लें, और यदि ये बेकार हैं तो इनका मोह त्यागिए और इनको हटाइए। दिवाली से पूर्व ही आप इन कचरे को निकाल कर घर से फेंकिए और फिर दिवाली का दिया जलाइए, माँ लक्ष्मी का आह्वान कीजिए। और एक चीज़ को ध्यान रखिए, जब आपके घर की सकारात्मक ऊर्जा प्रबल रहेगी तभी माँ लक्ष्मी का वास आपके घर में होगा। तो ये दिवाली जो है, यदि आप चाहते हैं कि जीवन में सकारात्मक ऊर्जा आए और नकारात्मक ऊर्जा को आप मात दे दें, तो इस काम के लिए आप इन चीज़ों का ध्यान रखें। एक चीज़ और फिर कहना चाहूँगी कि दिवाली तक आपके लिए एक से एक वीडियो, यानी कि सिर्फ कहने के लिए एक से एक नहीं, शत प्रतिशत वो असरदार होंगी होगी, क्योंकि मैंने जो है वो अपने गुरुजी से भी बात किया है। मैं चाहती हूँ कि इस दिवाली जिन्हें धन की समस्या है, ज़्यादा कुछ तो नहीं कर पाऊँगी, लेकिन धन की समस्या है वो निश्चित रूप से इस आने वाले छः महीने के अंदर अंदर दूर हो जाए। बस मेरा यही प्रयास है। यदि भोलेनाथ चाहें, महादेव चाहें, तो निश्चित रूप से मैं अपने प्रयास में सफल होंगी।
और यदि आप लोगों को अच्छी लग रही वीडियो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और जो मेरे द्वारा जो वीडियो दी जाती है बिल्कुल दिल से, दिल के पास नज़दीक, बिल्कुल हृदय से मैं जानकारी देती हूँ। मैं अब वैसे तो आप लोग जानते हैं, देखते भी होंगे कि और सारे चैनलों पे जैसे वीडियो आई नहीं कि वैसे तुरंत कॉपी तैयार हो के पढ़ना शुरू हो जाता है। तो इस तरह की तो मैं चाहती भी नहीं हूँ और इस तरह से करना ये उचित भी नहीं है। तो पूरी कोशिश रहेगी मेरी कि दिवाली तक जो है वो आपको एक से एक वीडियो लाऊं और इसी तरह से आपको अच्छी अच्छी जानकारियाँ दे करके और किसी तरह से मैं चाहती हूँ कि जो लोग भी मुझे कमेंट करते हैं कि धन संबंधी समस्या, वो लोग मुझे बताएं, वो लोग मुझे कहें कि अब उनकी समस्या दूर हो रही है। तो इसके लिए मैं पूरे पावर के साथ जुटी हुई और उम्मीद करती हूँ भोलेनाथ इस काम में मुझे ज़रूर सफल करेंगे। तो मिलती हूँ इसी तरह के वीडियो के साथ। धन्यवाद।